हेलो हाय फ्रेंड्स, नमस्ते, जय जगन्नाथ। आप सबको मेरे चैनल Suchitra's kitchen में स्वागत है। आज मैं शेयर करने वाली हूँ उड़ीसा के मोस्ट फेमस काकेरा पिठा, जो सिर्फ मैदा और कुछ ही चीज़ों से हम बनाएंगे। देखिए, पहले हम पानी गर्म कर लेंगे। मैंने 500 ग्राम मैदा लिए हैं, इसीलिए हमने दो से तीन कप पानी हम गर्म कर लेंगे। उसमें थोड़ी सी नमक डालेंगे और शुगर उसमें डालेंगे डेढ़ सौ ग्राम। अब उसको उबाल लेंगे। एक छोटी सी कटोरी में मैंने थोड़ी सी मैदा को उसी गर्म पानी में घोल कर दे दी है, जिससे उसमें गांठ नहीं बनेगी। उसको ऐसे ही चलाते रहेंगे, जैसे कि हमारी चीनी उसमें मेल्ट कर लेगी। और उसमें हम काली मिर्च और इलायची की पाउडर थोड़ी सी मिलाएंगे उसकी खुशबू के लिए। देखिए, हम ऐसे ही मिलाते रहेंगे, जैसे कि मैदा और पानी हमें अच्छी तरह से मिल जाएंगे। अब उसमें उबाल आ गई है। मैंने 500 ग्राम मैदा लिए हैं। 500 ग्राम मैदे के लिए उतनी पानी ही काफ़ी है। अगर ज़रूरत पड़ी तो गर्म पानी आप ऐड कर सकते हैं पीछे। मैदा को इसी ऐसे ही डालेंगे और एक हाथ से चलाते रहेंगे, नहीं तो गांठ बन जाती है उसमें। हम अच्छी तरह से उसमें उस मैदा को पानी में हम इसे मिक्स करके एक डोब बनाएंगे। देखिए, ऐसे ही हम चलाते रहेंगे, नहीं तो मैदा गांठ बन जाएगी, फिर पीठा बनाने में दिक्कत बनी होगी। गैस को मीडियम से लो रखेंगे, क्योंकि उसमें ज़्यादा सूखी सूखी हो जाती हैं हमारे डोब। डोब ज़्यादा सूखी नहीं, ज़्यादा भी नरम नहीं, मीडियम में हम बनाएंगे। देखिए, उसको लो करके थोड़ी टाइम हम उसको गैस पर ही बैठा कर रखेंगे। अच्छी तरह से हम ऐसे ही मिला लेंगे। देखिए, हमारी डोब अब तैयार हो गई है। आप चाहेंगे तो सूजी से भी बना सकते हैं, लेकिन ये जो kakera pitha है ये सबसे अलग है, क्योंकि यह मैदा से बनेगा और उसके अंदर जो हम देंगे मिक्स, हम छेना और चीनी, इसको हम फ्राई कढ़ाई में नहीं फ्राई करेंगे। उसमें इलायची पाउडर और काली मिर्च के पाउडर थोड़ी सी मिलाएंगे, चीनी मिलाएंगे। चीनी मैंने 200 ग्राम उसमें मिलाए हैं। देखिए, जो उसमें चीनी है ना, वो जैसे ही हम पीठा को ऑयल में डालेंगे उसके अंदर ही वो मेल्ट होने लग जाएगी। हमने वो एक थाली में और थोड़ी सी ऑयल लगाकर उसमें डोब डाल दी है, जैसे ही ठंडा हो जाएगी, ज़्यादा ठंडा नहीं, गुनगुना में ही हम उसको डोब को तैयार कर लेंगे, क्योंकि ठंडा होने से उसके गांठ हो जाती है डोब में।
जैसे आटा गूंथते हैं, वैसे ही हम डोब को तैयार कर लेंगे। थोड़ी देर में हाथ में ऑयल लगाकर उसको ऐसे ही मसलते मसलते हम डोब को तैयार कर लेंगे। देखिए, मैदा को मैंने अच्छी तरह से मसल ली है। अब हमारे डोब तैयार हो गई है। हम पिठा अब तैयार करेंगे। जैसे देखिए, जैसे ही हम रोटी बनाते हैं, वैसे ही हाथ में थोड़ी से डोब को लेकर ऐसे ही ऑयल में हाथ में लगाकर उसको हम तैयार कर लेंगे। उसके अंदर हम जो छेना और चीनी की मिक्स है, अब उसको देकर ऐसे ही हम सब डोब को हम तैयार कर लेंगे। देखिए, अच्छी तरह से उसकी मुंह बंद करिएगा, नहीं तो वो ऑयल में जाते ही वो खुल जाएगी। ऐसे ही हम घुमा घुमा कर घुमा घुमा कर अब उसको सारे पिठा हम बना लेंगे। ये पिठा उड़ीसा की बहुत ही फेमस है, उसकी टेस्ट भी लाजवाब है। आप एक बार ट्राई करके मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपके पिठा कैसे बनी। देखिए, मैंने ऑयल गरम करके रखी है, उसमें थोड़ी सी टुकड़े डालेंगे तो देखिए वो ऑयल के ऊपर आ जाएगी। तो हमारी पिठा पकाने के लिए तैयार हो गई है ऑयल। ऑयल हमारी अच्छी तरह से अब गर्म हो चुकी है। अब हम ऑयल में सारे पिठा को डाल देंगे। सारे नहीं, कम जितनी ही जाएगी ऑयल में उतनी ही डालेंगे। देखिए, ऑयल हमारे आप पहले हाई कर लेंगे, बाद में मीडियम कर लेंगे हम, क्योंकि हाई से हम अगर पीठा को फ्राई करेंगे तो ऊपर उसके ऊपर अच्छी तरह से ब्लैक हो जाएगी, अंदर अच्छी तरह से पकेगी नहीं। मीडियम में हम पकाएंगे पीठा तो उसके अंदर भी अच्छी तरह से जो हमने चीनी दी है ना वो मेल्ट कर जाएगी। हम उसको कुछ देर ऐसे ही उलट पुलट करके पकाएंगे, गोल्डन ब्राउन होने तक ही हम पीठा को पकाएंगे। देखिए, हमारी पीठा धीरे धीरे गोल्डन ब्राउन कलर होने लगी है। ज़्यादा देर नहीं पकाएंगे, नहीं तो पीठा हमारे जोर से मसमस हो जाएगी, जैसे ही कर करारा हो जाएगी। देखिए, ऐसे ही उलट पुलट करके हम उसको निकाल देंगे। आप इसे चाहे तो गुड़ में भी जागरी भी बना सकते हैं, लेकिन इसके चीनी में ही टेस्ट ज़्यादा आती है। ऐसे ही सारे पिठा पका लेंगे। देखिए, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक एंड आपके फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, अच्छी अच्छी कमेंट दीजिए। ऐसे ही नए नए रेसिपी लेकर मैं आपके सामने और एक न्यू रेसिपी के साथ मिलती हूँ। जय जगन्नाथ, thank you.